Good morning all of you, welcome to your own channel A S English classes. जैसा कि हमने राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी और सेट 2022 के सिलेबस को लेकर हमने इंग्लिश की एक सीरीज़ शुरू कर रखी है और उस सीरीज़ में हमने टेंस को शुरू कर रखा है। टेंस में भी प्रेजेंट कंप्लीट कर लिया है और पास्ट के दो टेंस हमने कर लिए हैं और पास्ट कंटीन्यूअस टेंस का सेकंड वीडियो है जिसमें हमें करेक्ट फॉर्म द वर्ब भरना है कि कंपटीशन में किस प्रकार से हमें सेंटेंस को आइडेंटिफाई करना है, उसमें किस प्रकार से हमें helping verb यूज करने चाहिए, कौन सी वर्ब यूज करने चाहिए और किस प्रकार से एडवर्ब दी हुई होती है और किस प्रकार से हमें सेंस से पता लगाना होता है। आगे हम देखते हैं कि व्हेन और वाइल के अलावा और कौन सी एडवर्ब हैं जिनसे पता लग जाए कि पास्ट कंटीन्यूअस टेंस होता है। एक कंटिन्यूअली और कॉन्स्टेंटली वर्ड है भी। कंटिन्यूअली का मतलब भी लगातार होता है, कॉन्स्टेंटली लगातार होता है, निरंतर। ये दोनों वर्ड में से कोई एक वर्ड आ जाता है तो पास्ट कंटीन्यूअस टेंस मानेंगे, ठीक है। फिर है at that time, at that, at that के साथ में टाइम हो, मोमेंट हो, डे हो, वीक, मंथ, ईयर हो तो पास्ट कंटिन्यूस मानेंगे। एट दिस टाइम हो, एट दिस हो तो प्रेजेंट कंटिन्यूस मानेंगे। एट दिस के स्थान पे दिस का अपोजिट कर दिया जाए, at that time, day, night, week, month, year कर दिया जाए तो क्या होगा, पास्ट कंटीन्यूअस टेंस होगा। थोड़ा डिफरेंट याद रखना, एट दिस टाइम हो तो प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस होगा, एट दैट टाइम हो तो पास्ट कंटिन्यूस होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं in those days. In those days क्या है, पास्ट कंटीन्यूअस टेंस की पहचान है। और in these days, in these days है प्रेजेंट कंटिन्यूस की। डिफरेंट याद रखना, इन दीज डेज आ जाए तो हमें यूज करना चाहिए प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस। इन दोज आ जाए, इसका अपोजिट, इसका पास्ट रूप आ जाए, दीज का पास्ट रूप होता है दोज, दीज की जगह दोज आ जाए तो हमें यूज करना चाहिए पास्ट कंटिन्यूस टेंस, ठीक है। In those days. The other day, अन्य दिन, द अदर डे आ जाए तब भी हमें कौन सा टेंस यूज करना चाहिए, पास्ट कंटिन्यूस टेंस यूज करना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने नई एडवर्ब देखी हैं, उनसे हमें पहचान करनी चाहिए और पहचान करके हमें पास्ट कंटिन्यूस टेंस यूज करना चाहिए। कौन सी कौन सी देखी हमने adverb, constantly, continually, in those days, at that time, at that moment, at that night, week, month, year, इस प्रकार से ये इसकी पहचान है। और व्हेन और वाइल तो होते हैं, इसके एग्जाम्पल भी देखेंगे। क्वेश्चन देखिएगा इसके।
Sita cook food when her mother came. मैंने बताया था कि व्हेन और वाइल का पास्ट सिंपल भी यूज करते हैं और व्हेन और वाइल में पास्ट कंटिन्यूस भी यूज करते हैं। जब दोनों कार्य साथ साथ हो रहे हों पास्ट के तो पास्ट सिंपल यूज करते हैं। एक कार्य पहले हो गया और एक कार्य जस्ट उसके बाद हो रहा है तो उसमें क्या यूज करते हैं, व्हेन वाइल के साथ पास्ट कंटिन्यूअस। देखिएगा जरा, Sita cook food when her mother came. Sita cook food when, when her mother came, came verb की सेकेंड फॉर्म है तो ये इसमें पास्ट सिंपल आया है, ठीक है। जब उसकी माताजी आई तो सीता कुक फूड भोजन बनाया या पका रही थी, पका रही थी, ठीक है, तो पका रही आएगा। सीता एक वचन करता है इसलिए वॉज helping verb यूज करेंगे अभी। Sita was cook, cooking, cooking use किया, ये लो कुकिंग हो गया, ठीक है। व्हेन से, व्हेन और वाइल में हमें पास्ट सिंपल और पास्ट कंटिन्यूस यूज करना चाहिए। देखो यहाँ पे पास्ट सिंपल तो आ गया, अब चांस किसके ज्यादा है, पास्ट कंटिन्यूस के चांस ज्यादा है, ठीक है। जब उसकी माँ आई तो वह खाना पका रही थी, पहले काम कौन सा हुआ, माँ के आने का हुआ, ठीक है, और वो उस समय क्या कर रही थी, खाना पका रही थी। नेक्स्ट सेंटेंस देखो, they drink coffee when I knocked at the door. जब मैंने दरवाजा खटखटाया तो वे कॉफी पी रहे थे, वे कॉफी पी रहे थे, ठीक है। तो इसमें भी हमें पास्ट कंटिन्यूस टेंस यूज करना चाहिए। पास्ट कंटिन्यूस टेंस में वॉज और were helping verb है, दे प्लूरल सब्जेक्ट है इसलिए क्या आएगा भी, वर, वर आएगा। ड्रिंक की, ड्रिंक के साथ लगा दो आईएनजी, ड्रिंकिंग, ये हो गया, वे कॉफी पी रहे थे। I write a letter when Anil called me. जब अनिल ने मुझे बुलाया तो मैं एक पत्र लिख रहा था। I write a letter when Anil called me, तो व्हेन आ गया, जब बुलाया तो मैं पत्र लिख रहा था। आई के साथ क्या यूज करेंगे, was, कल चर्चा की थी हमने, I was right, right की चौथी फॉर्म बना दो इसकी, writing. I was writing a letter when Anil called me. Sentence देखिएगा, what you do at that time. देखो ये पहचान आ गई है, एट that time आ गई ना, एट that time आ गई तो पास्ट कंटिन्यूस टेंस हमें भरना चाहिए। अब पास्ट कंटिन्यूस टेंस का हमें पता लग गया इस सेंटेंस में। What इंटरोगेटिव सेंटेंस है अभी, यू क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट है, you plural subject है तो प्लूरल ही हमें क्या यूज करने चाहिए, helping verb यूज करने चाहिए, है वर यूज किया हमने।
इंटरोगेटिव सेंटेंस हो तो हमें सब्जेक्ट से पहले helping verb यूज करनी पड़ती है। ठीक है, अब डू को बाहर निकालो और कंटिन्यूस है तो आईएनजी लगा दो, डूइंग। ठीक है, हाँ, तो इस सेंटेंस की हिंदी क्या थी? What were you doing do at that time, उस समय तुम क्या कर रहे थे, उस समय तुम क्या कर रहे थे। नेक्स्ट है she talk to her mother the other day. देखो इसमें अदर डे आ गया, ये भी क्या है, इसकी पहचान है। द अदर डे आ जाए तो इससे भी हमें पता लग गया कि Past Continuous Tense है। Past Continuous Tense है तो अब हमें सब्जेक्ट की तरफ जाना चाहिए। सब्जेक्ट सी है, she is singular subject, so I can use singular helping verb. Singular helping verb, singular helping verb is was. She was talk, talk बाहर निकाला और लगा दो ING, talking. She was talking to her mother the other day. Next sentence है when I met him take bath. When I met him he take bath. When आ गया, देखो ये रहा, इससे पता लग गया कि हमें भरना तो पास्ट है, टेंस ही है। अब पास्ट कंटिन्यूस भरना है या सिंपल भरना है, वो आगे सेंस देखिएगा इसका। व्हेन आई मेट हिम, देखो इसमें पास्ट है तो आ ही गया, वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई, और वर्ब की सेकंड फॉर्म सिर्फ एक ही टेंस तो है जिसमें हम यूज करते हैं, वो है Past Simple Tense. When I met him, जब मैं उसे मिला, ही टेक बाथ है, वह स्नान कर रहा था। टेकिंग बाथ है, वह स्नान ले रहा था, मतलब वह स्नान कर रहा था। ठीक है, ही सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए was helping verb यूज की, टेक को बाहर निकालो और लगा दो आईएनजी, टेकिंग बाथ है, स्नान कर रहा था। बाथ में से स्नान होता है, ये नाउन है भी, और यदि हम B A T H E ये कर देते हैं तो इसका प्रोनाउंसिएशन बात न होके वेद हो जाएगा भी, वेद। ठीक है, ये तो है बाथ और ये है वेद, ये वर्ब बन जाती है नहाना, और ये बात है स्नान, ये नाउन है, ये या-, याद रखना, इसमें अंतर है। The light went out while we have supper, जब लाइट चली गई, वाइल वी हैव सपर, जब हम सपर कर रहे थे या सपर ले रहे थे।
हैव का यूज लेना भी होता है, जब भोजन के साथ आए तो हैव का मतलब लेना होता है, वैसे रखना भी अर्थ होता है इसका। सपर होता है भोजन। जब हम खाना खा रहे थे तो लाइट चली गई, मतलब वेंट आउट इसमें पास्ट आ गया, पास्ट सिंपल, तो इसमें क्या आएगा फिर we were, helping verb were use की, वर क्यों यूज की, we means हम, प्लूरल सब्जेक्ट है इसलिए वर यूज किया, हैव को बाहर निकालो और लगा दो I N G, having. चलो यहाँ पे helping verb नहीं है हैव, यहाँ पे मेन वर्ब है, याद रखना, ठीक है। The ship sink so all the passenger jumped into the boats. Jumped verb की सेकंड फॉर्म आ गई है अभी, ठीक है, सेकंड फॉर्म आ गई है और सिंक इसमें है फर्स्ट फॉर्म। तो आपको आठवां और नौवां कमेंट के माध्यम से करके बताना है मेरे को, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा, she continually wash her hands. तो इसमें क्या है, कंटिन्यूअली आ गया। मैंने बताया था ना कि कॉन्स्टेंटली और कंटिन्यूअली आ जाए तो उसमें पास्ट कंटीन्यूअस टेंस से यूज करते हैं। कंटिन्यूअली आ गया तो पास्ट कंटीन्यूअस टेंस यूज करेंगे। सी सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए वॉज यूज किया। अब वॉश है, वॉश को बाहर निकालो, लगा दो I N G, washing. वह लगातार अपने हाथ धो रही थी, ये इसकी हिंदी हुई। He was a warrior, वह एक योद्धा था। वॉज वर का प्रयोग है ना हम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के रूप में भी कर सकते हैं। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, जो सब्जेक्ट के बारे में बताए, जो सब्जेक्ट के बारे में डिस्क्राइब करे, वर्णन करे, वो होता है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। तो was a warrior, warrior means योद्धा, वह एक योद्धा था, तो ये क्या हो गया, ही इज ए टीचर है, ही वॉज ए वॉरियर। इस प्रकार से है ना हम सेंटेंस बना सकते हैं। बिना आईएनजी वाली फॉर्म के हम सीधा वॉज वर का प्रयोग करके इस प्रकार के सेंटेंस बना सकते हैं, जिनको बोलते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो इस प्रकार से हमने पास्ट कंटीन्यूअस टेंस पढ़ा, इसके बहुत ही सिलेक्टेड टाइप के सेंटेंस को देखे हमने, और दो सेंटेंस आपको कमेंट के लिए दिए गए हैं, इसके आंसर बताइएगा, और फिर हम ये दो सेंटेंस अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।